नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में सेना भर्ती रैली 5 से 22 सितंबर तक। रांची के मोराबादी मैदान में आगामी 5 सितंबर से 22 सितंबर तक अग्निपथ योजना के तहत अग्निवीरों की भर्ती रैली आयोजित होगी। इसमें सभी 24 जिलों के प्रतिभागी शामिल होंगे। अग्निवीरों की भर्ती के लिए सेना भर्ती कार्यालय युवाओं को प्रेरित कर रहा है। इसके लिए जुलाई महीने में सेना आउटरीच कार्यक्रम भी चला रही है। निदेशक भर्ती कर्नल राकेश कुमार ने मुख्य सचिव को पत्र लिखकर इन सभी जानकारियों से अवगत कराया है और पूरे मामले में सहयोग मांगा है। अपने पत्र में कर्नल राकेश कुमार ने यह भी बताया है कि सेना बहाली को लेकर 16 अक्टूबर को कॉमन एंट्रेंस एग्जाम आयोजित होगी। बता दें, अग्निपथ योजना के तहत जल, थल व वायु सेना में तीनों स्तर पर अग्निवीरों की भर्ती होगी। इसके लिए 5 जुलाई से ही ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है, जो 3 अगस्त तक चलेगा। अभ्यर्थियों को 20 अगस्त से उनके ईमेल आईडी पर प्रवेश पत्र मिलना शुरू हो जाएगा। मौसम केंद्र ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि अगले पाँच दिनों तक मौसम का मिजाज इसी तरह रहेगा, कोई विशेष बदलाव की संभावना नहीं है। मौसम केंद्र के अनुसार 14 और 15 जुलाई को Jharkhand के कई स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। वहीं 12 जुलाई को कई स्थानों पर वज्रपात का पूर्वानुमान है। राज्य के कई जिलों में अभी भी बारिश की स्थिति अच्छी नहीं है। पीएम मोदी के आगमन को लेकर Deoghar के प्राइवेट स्कूल बंद। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगमन को लेकर 12 जुलाई को Deoghar के सभी प्राइवेट स्कूल बंद रहेंगे। इसके साथ साथ जसीडीह के प्राइवेट स्कूलों में भी छुट्टी दे दी गई है। जानकारी के मुताबिक पीएम कार्यक्रम को लेकर Deoghar कॉलेज को प्रशासन सहित एसपीजी द्वारा अधिग्रहण कर लिया गया है। इसलिए Deoghar कॉलेज में से परीक्षा केंद्र को स्थानांतरित कर रेड रोज स्कूल में शिफ्ट किया गया। वहीं पीएम के आगमन को लेकर शहर में गाड़ियों का परिचालन भी बाधित रहेगा। ऐसे में रेड रोज स्कूल सहित DAV Bhandarkola, DAV Cast Town, Jasidih public school के अलावा अन्य स्कूलों में छुट्टी घोषित कर दी गई है। इसलिए उन लोगों ने छुट्टी की सूचना दे दी। हालांकि इस स्कूल संचालकों ने बताया है कि इसके बावजूद वे लोग प्रधानमंत्री के स्वागत में मानव श्रृंखला आदि में सीनियर विद्यार्थियों को शामिल कराएंगे। हेमंत सोरेन ने जामताड़ा को 200 करोड़ की विकास योजनाओं की सौगात दी। संथाल के जामताड़ा जिले के लिए 11 जुलाई का दिन विकास की तारीख के रूप में दर्ज हो गई। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को जामताड़ा जिले को 200 करोड़ रुपए की विकास योजनाओं की सौगात दी है। साथ ही 100 करोड़ रुपए की परिसंपत्तियों का भी वितरण किया।
इस दौरान मुख्यमंत्री ने आठ योजनाओं का शिलान्यास किया, जबकि सात योजनाओं का लोकार्पण किया। बता दें कि योजनाओं को लेकर बाकायदा दस बड़े बड़े फ्रेम बनाए गए थे। कुल नब्बे शिलापट पर अंकित योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण मुख्यमंत्री ने जामताड़ा की जनता के बीच किया। मंच से मुख्यमंत्री ने अपने विकास के वादे को फिर दोहराया है। उन्होंने कहा है कि जो काम पिछले 20 साल में नहीं हुआ, वह पिछले दो बरस में किया गया। हेमंत सरकार पर भड़के राज्यपाल, बिना पूछे सेक्रेटरी क्यों बदला? Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार के बीच तकरार की स्थिति बन गई है। गवर्नर अपने प्रधान सचिव के बदले जाने को लेकर खासी गंभीर हैं। उन्होंने सोमवार को प्रभारी मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह से पूछा है कि आखिर किस कारण बिना पूछे उनके प्रधान सचिव नितिन मदन कुलकर्णी का स्थानांतरण किया गया। उन्होंने कहा है कि शुरू की जा रही यह प्रथा सही नहीं है। बताया जाता है कि राज्यपाल ने कहा कि इस मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से भी बात करेंगे। राज्यपाल ने सोमवार को उनसे मिलने पहुँचे प्रभारी मुख्य सचिव से ये बातें कही। हालाँकि प्रभारी मुख्य सचिव की यह शिष्टाचार मुलाकात थी। Jharkhand में राशन डीलरों का धरना, पीएम के नाम ज्ञापन। Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम, रांची, साहेबगंज समेत सभी जिलों में राशन डीलरों ने अपनी मांगों को लेकर धरना दिया। Fair price shop dealer association के बैनर तले किए प्रदर्शन के बाद प्रधानमंत्री के नाम उपायुक्त को ज्ञापन सौंपा। उपायुक्त की अनुपस्थिति में यह ज्ञापन उप विकास आयुक्त प्रदीप प्रसाद को सौंपा गया। बता दें, राशन डीलरों ने नौ सूत्री ज्ञापन में मांग की है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत चार सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल खाद्यान्न में कमीशन की राशि की स्वीकृति देने के साथ पचास हजार रुपये तक मासिक निश्चित आय को सुनिश्चित किया जाए। वहीं चावल, गेहूँ, चीनी जैसे खाद्य पदार्थों में एक रुपये प्रति क्विंटल की हैंडलिंग लॉस देने पर बनी सहमति के आधार पर सभी राज्यों से इसे लागू किया जाए। रांची के नए डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने संभाला पदभार। रांची के नए उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने सोमवार को पदभार ग्रहण किया। समाहरणालय ब्लॉक ए स्थित उपायुक्त कार्यालय कक्ष में उन्होंने पदभार ग्रहण किया। पदभार ग्रहण करने के बाद उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी राहुल कुमार सिन्हा ने कहा है कि आज अति महत्वपूर्ण जिम्मेदारी ली है। पूरे कोशिश रहेगी कि सभी संस्थाओं के बीच समन्वय बनाते हुए जनता की मांग और उम्मीदों को पूरा किया जा सके। इस दौरान जिला स्तरीय पदाधिकारीगण उपस्थित थे। इस मौके पर रांची के पूर्व उपायुक्त छवि रंजन ने उन्हें शुभकामनाएँ भी दी। Jharkhand में बच्चियों के लिंगानुपात में गिरावट, शहरी में सबसे कम। Jharkhand में बच्चियों के लिंगानुपात में गिरावट आई है। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण की रिपोर्ट के माने तो पिछले पाँच वर्षों में जन्म लेने वाले बच्चों का लिंगानुपात एन एफ एच एस चार से घट गया है। बेटों की तुलना में बेटियाँ कम जन्मी हैं। रिपोर्ट में एन एफ एच एस चार में प्रति एक हज़ार बेटों पर नौ सौ उन्नीस बेटियाँ थी, लेकिन एन एफ एच एस पाँच में घटकर एक हज़ार बेटों पर आठ सौ निन्यानवे बेटियों हो गई हैं, यानी कि बेटियों की संख्या पिछले पाँच साल में बीस कम हो गई। यह आंकड़ा चिंता का बड़ा कारण है, क्योंकि राज्य में एक हज़ार बेटों पर एक सौ एक बेटियाँ कम हैं। Jharkhand की चार आदिवासी सुंदरियों की कलाकृति नजर आएगी देवघर एयरपोर्ट वीआईपी कक्ष में। देवघर की चार आदिवासी सुंदरियों की कलाकृति देवघर एयरपोर्ट के वीआईपी कक्ष व लोन में लगाई गई है, जिसे साहिबगंज के चित्रकार अमृत प्रकाश ने बनाया है। अमृत प्रकाश ने इस कलाकृति के बारे में जानकारी देते हुए बताया कि अजंता कला के तहत कृष्णा बम, बाबा बैद्यनाथ, टार्जन लेडी, जनजीवन कला आदिवासी समाज पर आधारित है। पीएम मोदी इस कक्ष में थोड़ी देर ठहरेंगे, जहां उनके लिए चाय की व्यवस्था की गई है। अमृत प्रकाश की माने तो ये कलाकृति आदिवासियों की संस्कृति और उनके जीवन शैली पर आधारित है। Jharkhand में नहीं मिला कोरोना के नए वेरिएंट। Jharkhand के लिए राहत भरी खबर है। बता दें, रिम्स में हुई जीनोम सीक्वेंसिंग की जांच में कोई भी नए वेरिएंट की पुष्टि नहीं हुई है। अभी राज्य में ओमिक्रोन का पुराना वेरिएंट बी टू ही संक्रमण के कारण है। विशेषज्ञों का कहना है कि अगर कोई नया वेरिएंट मिलता है तो संक्रमण का फैलाव तेजी से होगा और उससे निपटने के तरीकों में भी बदलाव की जरूरत पड़ सकती है, लेकिन पुराना ही वेरिएंट पाए जाने से इसका फैलाव बहुत तेज नहीं होगा। Jharkhand के स्कूलों में जुमा वाली छुट्टी पर हेमंत सरकार की बड़ी कार्रवाई। Jharkhand के स्कूलों में शुक्रवार को अवकाश मामले की जांच का आदेश जारी कर दिया गया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो के आदेश पर प्राथमिक शिक्षा निदेशक दिलीप टोप्पो ने सोमवार को सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को इसे लेकर पत्र भेज दिया। उन्होंने जिला शिक्षा अधीक्षकों को सत्यापन कर एक सप्ताह में पूरी रिपोर्ट देने को कहा है कि किस जिले में कितने और किन किन स्कूलों में रविवार की जगह शुक्रवार को अवकाश दिया जा रहा है। बता दें, प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने सोमवार को सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर पूरी जानकारी ली। उन्होंने इस मामले को विभागीय मंत्री द्वारा गंभीरता से लेने तथा जांच करने के उनके आदेश की जानकारी देते हुए स्कूलों का सत्यापन करने को कहा है। रक्षा शक्ति यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए 30 जुलाई तक करें आवेदन। देश की तीसरी रक्षा और राज्य की एकमात्र रक्षा शक्ति यूनिवर्सिटी में साल 2022 में एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। एडमिशन को लेकर तमाम जानकारी विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर दे दी गई है। एडमिशन को इच्छुक स्टूडेंट यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर विजिट कर डिटेल ले सकते हैं। बता दें, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर दी गई जानकारी के मुताबिक 30 जुलाई एडमिशन के लिए एप्लीकेशन दिए जा सकते हैं।
Jharkhand राज्य सहकारी बैंक के नए सीईओ से मिला संघ का प्रतिनिधिमंडल। Jharkhand राज्य सहकारी बैंक कर्मचारी संघ का एक प्रतिनिधिमंडल सहकारी बैंक के नए सीईओ डॉक्टर मनोज कुमार से मिला। प्रतिनिधिमंडल ने मिलकर उन्हें बधाई और शुभकामनाएँ दी। साथ ही बैंक हित और कर्मचारियों के हित से संबंधित विषयों पर सकारात्मक बातें हुई। बता दें, संघ के अध्यक्ष अनिल पी पन्ना ने कहा है कि पुराने ग्रेड पे में संशोधन, कर्मचारियों का लंबित प्रमोशन, रिक्त पड़े पदों पर बहाली, कर्मचारियों का मेडिक्लेम इंश्योरेंस, ग्रुप बीमा की सुविधाएँ व डीईओ से संबंधित बातों से भी अवगत कराया गया। जेईई मेंस में Jharkhand के कुशाग्र को 100 परसेंटाइल। एनटीए जेईई मेंस का परीक्षा परिणाम जारी हो गया है, जिसमें Jharkhand के कुशाग्र श्रीवास्तव को 100 परसेंटाइल मिला है। उन्होंने ब्रिजफोर्ड स्कूल से नॉन अटेंडिंग स्टूडेंट के तौर पर बारहवीं की परीक्षा दी थी। वो जेईई मेंस की तैयारी कोटा से कर रहे थे। आपको बता दें कि पूरे भारत में चौदह विद्यार्थियों ने 100 परसेंट लाई अंक लाए हैं। Jharkhand में वाहनों की तेज रफ्तार से हो रही हादसे, रांची में चौदह सौ पैंसठ हादसा। चिकनी चौड़ी सड़कों पर तेज रफ्तार से वाहन चलाना भारी पड़ रहा है और यही चीज़ दर्दनाक हादसे की वजह बनती है। आंकड़े की माने तो 50 फीसदी लोगों की सड़क दुर्घटना में मौत इसलिए हो जाती है क्योंकि उन्होंने हेलमेट नहीं पहना होता। वहीं 25 जून को हुई जिला सड़क सुरक्षा समिति की समीक्षा बैठक में यह तथ्य उभर कर सामने आया है कि खासकर रांची जिले की स्थिति तो बेहद चिंताजनक है। दरअसल सुरक्षा समिति ने उनतीस महीनों को एक रिपोर्ट भी जारी की है, जिसमें रांची जिले में बढ़ते संक्रमण हादसों के चिंताजनक आंकड़े भी दर्शाए हैं। Jharkhand के 320 स्कूलों में कॉमर्स के एक भी छात्र नहीं। Jharkhand के 320 प्लस टू स्कूलों में कॉमर्स का एक भी विद्यार्थी नहीं है, लेकिन दो सौ नवासी शिक्षकों की नियुक्ति की तैयारी की जा रही है। सरकार ने प्लस टू स्कूलों में इकतीस सौ बीस शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की है। इनमें से दो सौ नवासी शिक्षक कॉमर्स के भी हैं। बता दें, राज्य में कुछ ऐसे भी प्लस टू स्कूल हैं जहां कॉमर्स के शिक्षक तो हैं पर विद्यार्थी नहीं। ऐसे में शिक्षक दूसरे विषयों की कक्षा लेते हैं। देवघर एम्स की नींव 2018 में पीएम मोदी ने रखी थी, अब करेंगे उद्घाटन। एम्स देवघर का उद्घाटन आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। पीएम नरेंद्र मोदी ने 25 मई 2018 को एम्स देवघर की नींव रखी थी। नींव रखने के ठीक चार साल बाद वे इसका उद्घाटन कर रहे हैं। बता दें, न्यूज एजेंसी एएनआई के मुताबिक साल 2014 से पहले देश में केवल सात एम्स थे। वहीं पिछले आठ वर्षों के दौरान 16 एम्स को मंजूरी दी गई है।
साहेबगंज नगर परिषद कर्मचारियों की सांकेतिक हड़ताल। Jharkhand local bodies employees federation महासंघ के आह्वान पर साहेबगंज नगर परिषद के सैकड़ों कर्मचारी सोमवार से तीन दिवसीय सांकेतिक हड़ताल पर हैं। हड़ताल पर जाने से शहर की साफ सफाई की व्यवस्था चरमरा गई है। हड़ताल पर जाने से शहर की साफ सफाई की व्यवस्था के साथ ऑफिस का कार्य भी बाधित है। नगर परिषद में कर्मचारी संघ के अध्यक्ष शिवहरि के नेतृत्व में कर्मचारी सुबह से ही हड़ताल पर हैं और मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। पीएम मोदी को सांसद निशिकांत स्वागत में चांदी से बना शिवलिंग देंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 जुलाई को दोपहर एक बजे Jharkhand के देवघर आ रहे हैं। देवघर एयरपोर्ट का उद्घाटन व बाबा मंदिर में पूजा के बाद देवघर कॉलेज में वे जनसभा को संबोधित भी करेंगे। देवघर दौरे पर गोड्डा से बीजेपी सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे पीएम मोदी का स्वागत चांदी से निर्मित बाबा बैद्यनाथ का शिवलिंग देकर करेंगे। इसके बाद बाबूलाल मरांडी व दीपक प्रकाश पीएम मोदी को कमल निशान का पट्टा ओढ़ाकर स्वागत करेंगे। सीएम हेमंत सोरेन साहेबगंज के चित्रकार व मूर्तिकार श्याम विश्वकर्मा की टेराकोटा पेंटिंग प्रधानमंत्री को भेंट करेंगे। Jharkhand के हर प्रखंड में एग्री मार्ट खोले। ग्रामीण विकास विभाग ने हर प्रखंड में एग्री मार्ट खोलने पर जोर दिया है। प्रोजेक्ट भवन सभागार में किसान उत्पादन संगठनों की कार्यशाला में विभागीय सचिव डॉक्टर मनीष रंजन ने महिला किसानों द्वारा 100 करोड़ के कारोबार के लक्ष्य को हासिल करने पर बधाई दी। उन्होंने इसे साइलेंट क्रांति बताते हुए कारोबार को 200 और फिर 500 करोड़ तक पहुंचाने का लक्ष्य रखने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने नए बाजार, नेटवर्किंग, पीडीएस डीलरशिप और उपभोक्ताओं की मांग की समझ रखते हुए व्यापार को आगे बढ़ाने के सुझाव दिए। सचिव ने उपस्थित किसानों को पारंपरिक खेती के अलावा मुर्गी पालन, मछली पालन को वरीयता देने पर जोर दिया। इसके अलावा नए तकनीकी जैसे मौसम पूर्वानुमान, मिट्टी की जांच को अपनाकर उत्पादन बढ़ाने के साथ ही पैकेजिंग, प्रोसेसिंग पर खास ध्यान देकर कारोबार को नया आयाम देने की बात कही। पंकज मिश्रा मामला में ईडी को चकमा दे पिछवाड़े से ले भागे तीन करोड़ रुपए। बहुचर्चित टेंडर विवाद के बाद मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान के क्रम में साहेबगंज में दो दिन पूर्व हुई ईडी की छापेमारी के दौरान हुई एक घटना चर्चा में तेज है। बता दें, ईडी ने साहेबगंज के एक व्यवसायी के कर्मी के यहाँ जब छापेमारी की तो उसने ईडी के अधिकारियों को इधर उधर की बातों में उलझा कर रखा और इसी बीच पीछे के रास्ते से करीब तीन करोड़ रुपए से अधिक की राशि गमन कर उसे सुरक्षित जगह पर ठिकाने लगा दिया, जहां तक ईडी की टीम पहुंच ही नहीं सकी। ईडी की छापेमारी के बाद यह गोपनीय सूचना सामने आ रही है। यहां ईडी की चूक बताई जा रही है, हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हो सकी है।
टीईटी पास पारा शिक्षक सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली के विरोध में करेंगे आंदोलन। टीईटी पास पारा शिक्षकों ने हाल ही में गठित सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली के विरोध में आंदोलन का निर्णय लिया है। रविवार को रांची के धुरवा स्थित पटेल पार्क में टेट सफल सहायक अध्यापक संघ की बैठक हुई, जिसमें यह निर्णय लिया गया। बैठक में उपस्थित पारा शिक्षकों ने Jharkhand सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए कहा है कि पिछले साल 14 दिसंबर को वार्ता के क्रम में महाधिवक्ता की राय के अनुसार वेतनमान पर एक माह के अंदर बैठक करने की बात हुई थी। साथ ही टेट विसंगति से प्रभावित पारा शिक्षकों को भी टेट कैटेगरी की मान्यता देने का आश्वासन शिक्षा मंत्री द्वारा दिया गया था, पर इस पर पहल हुई नहीं, जबकि नई नियमावली की अधिसूचना जारी कर दी गई है। यह नियमावली भी त्रुटिपूर्ण है, जिसमें संशोधन हेतु अनुरोध के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। ओमिक्रोन से आई कोरोना की चौथी लहर। Jharkhand में जीनोम सीक्वेंसिंग में 80 ओमिक्रोन वेरिएंट की पुष्टि हुई है। बता दें, रांची के रिम्स में जेनेटिक्स एंड जीनोमिक्स विभाग ने चौंकाने वाली आंकड़ा जारी किए हैं। जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन में छियानवे सैंपलों की सीक्वेंसिंग में तिरासी सैंपलों की रिपोर्ट आ गई है, जिसमें से 80 में ओमिक्रोन वेरिएंट और उसके कई सब वेरिएंट की पुष्टि हुई, जबकि तीन सैंपल में डेल्टा वेरिएंट की भी पुष्टि हुई है। बता दें, सभी सैंपल 12 दिसंबर 2021 से 23 जून 2022 के बीच के हैं, जिनकी जीनोम सीक्वेंसिंग की गई है। टाटा रांची एनएच तैंतीस पर स्टील स्लैग से बनी है देश की पहली सड़क। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 जुलाई को Jharkhand की जनता को सबसे बड़ा तोहफा देने जा रहे हैं। बता दें, पीएम देवघर में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे और एम्स उद्घाटन कर सौगात देंगे। इसके साथ ही वह बाबा बैद्यनाथ मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे। देवघर दौरे के दौरान पीएम मोदी Jharkhand को कोई सौगात भी देने वाले हैं। इसी के तहत मंगलवार को पीएम मोदी टाटा रांची को जोड़ने वाली एनएच तैंतीस के बीच बनी चौवालीस पॉइंट दो किलोमीटर सड़क का उद्घाटन करेंगे। बता दें, इस सड़क का निर्माण टाटा स्टील के बाय प्रोडक्ट टाटा एग्रेटो यानी स्लैग से किया गया है। सबसे खास बात यह है कि पूरे देश में पहली ऐसी सड़क होगी जिसका निर्माण स्टील स्लैग से किया गया है। राज्यपाल सड़क मार्ग से देवघर रवाना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलवार को देवघर आ रहे हैं। प्रधानमंत्री के कार्यक्रम को देखते हुए सोमवार को Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस देवघर के लिए रवाना हो गए। राज्यपाल सड़क मार्ग से देवघर पहुंचे, जहां वो रात्रि विश्राम देवघर सर्किट हाउस में करेंगे। इसके बाद मंगलवार को प्रधानमंत्री मोदी के कार्यक्रम में राज्यपाल उनकी अगवानी करेंगे। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi news फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।